आज मैं आपके साथ सूजी पीजा की रेसिपी शेयर करने जा रहे हूं जो कि हम बिना कड़ाई के बिना ओवन के पहुती आसानी से पैन में बना कर त्यार करेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं से बनाना सूजी पीजा बनाने के लिए मैंने आदा कप सूजी लिए है सूजी को बोल में डाल दिया है और साथ ही मैंने इसमें डाला है वन थर्ड कप दही नमक स्वात अनुसार अब इस सब को अच्छी तरीके से आपको मिक्स कर लेना है और अब इसमें डालना है पानी थोड़ा थोड़ा पानी डालते चाहिए इसमें आप इसे बहुत ये अच्छी तरीके से मिक्स कीजिए कम से कम 2 मिनट तक इसी तरह आपको इसे फैटना है जरूरत के नुसार इसमें हम और पानी एड़ कर दे जाएंगे आप ये पीज़ा बनाने के लिए कोई सी भी सूजी बारिक मोटी जो भी आपके पास हो उसका यूज़ कर सकते हैं अब ये आप देख सकते हैं कि जो बैटर है काफी गाड़ा है तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी और एड़ करूँगे अभी सूजी काफी पानी सोकती है तो उसके नुसर आप इसमें पानी एड़ करें यहाँ पर मैंने इसे अच्छी तरह मिक्स कर लिया है एक बर मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी दिखा देती हूँ यह देखिए मैंने हलका सा पतला रखाए हैं सूजी को क्योंकि यह पानी सोक लेगी तो बाद में एकदम परफेक्ट बैटर बनके त्यार हो जाएगा अब इसे हम कवर कर देते हैं 10 मिनट के लिए और 10 मिनट बाद अब यह पैटर को हम चेक करेंगे यह देखिए एकदम परफेक्ट बैटर है अगर आपको इस स्टेज पर लगता है कि वैटर काफी गाड़ा हो गया है तो आप थोड़ा सा पानी एड़ कर सकते हैं हमें इसी तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए और अब यहाँ पर मैं इसमें एड़ करूँगी इनो तो आदा चमच इनो मैं इसके अंदर डालूँगी इनो डालने से बहुत ही अच्छा आपका यह पीजा वेस्ट बन के त्यार होगा अब मैंने इनो सूजी के बैटर में डाल दिया है और इसके उपर मैं डालूँगी थोड़ा सा पानी जिससे कि इनो अच्छी तरीके से रियक्ट करेगा सूजी में और अब इसे आप सूजी के बैटर में अच्छी तरह मिक्स कर दीजे बहुत ही आसान होता है ये सूजी पीजा बनाना अब आपके घर में कभी भी आप पीजा बना के त्यार कर सकते हैं जब भी आपके बच्चों का मन करें पीजा खाने का तो मार्केट से क्या ओडर करना है फटाफट से अपने घर में इसे बना कर त्यार कीज़े अब गैस पर मैंने एक पैन रखा है और पैन को आपको ओईल लगा कर अच्छी तरीके से ग्रीस कर लेना है हम डिरेक्ट इसे पैन में बना कर त्यार करेंगे कोई ओबन कोई कड़ाई की हमें ज़रूरत नहीं है गैस का फिलिम मैंने यहाँ पर लो रखा है और अब जो हमने सूजी का बैटर बना के त्यार किया था वो हमें इसके अंदर डाल देना है हलका साम इस तरीके से फैलाएंगे से हमें इसे पतला नहीं करना है है मोटा रखना है क्यूंकि जो पीजा-वेस है वो थोड़ासा मोटा है जता है तो यहां पर मैंने और बैटर इसके और डाल दिया है और सभी तरप से इसे एक जैसा कर देते हैं कि फोड़ासा मै और इसके अंदर बैटर डाल देती हूं किनारों से पस अभी एकदम परफेक्ट हमारा पीजा बेस बन के त्यार हो रहा है एक जैसा मैंने इसे सभी तरब से कर दिया है अब इसे हम कवर कर देते हैं और 5 मिनट तक के लिए लो फ्लेम पर इसे बनने देते हैं अब 5 मिनट बाद मैं इसे चक कर लेती हूँ यह देखिए जो हमारा पीजा बेस है ना उसके उपर हलक हलके बबल्स आगे हैं तो अब मैं यहाँ पर एक चम्मच ओल साइट से डाल देती हूँ और थोड़ा सा ओईल हम इसके उपर भी लगा देते हैं इसका कलर उपर से हलक हलका चेंज हो गया है तो अब हम इसे पलट देते हैं अब यहाँ पर मैंने इसे पलट दिया है और अब आपको इसे पलटने के बाद गयस का फ्लेम आफ कर देना है और इसकी टॉपिंग करनी है तो यहाँ पर सबसे पहले मैं इसके उपर लगा रही हूँ पीजा सॉस अच्छी तरीकी से पीजा सॉस लगा लीजे इसके उपर पीजा सॉस की रेसेपी आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं सूजी पीजा बनाने में कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगता है कम समय में पहुती टेस्टी पीजा यह आसानी से बन के त्यार हो जाता है अब यह सॉस लगाने के बाद मैंने इसके उपर डाला है थोड़ा सा मौजरेला चीज और चीज डालने के बाद हमें इसके उपर लगानी है थोड़ी सी सबजियां तो मैंने यहाँ पर लिया है येलो, रैड और ग्रीन शिम्ला मिर्ज, स्वीट कॉन और प्याज आपके पास अगर कलर्फुल शिम्ला मिर्ज नहीं है तो आप केबल ग्रीन शिम्ला मिर्ज का भी यूज कर सकते हैं अब इस पीजा को अच्छी तरीके से आपको टेकुरेट कर लेना है इन सबजियों से ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है न हमारा पीजा पहुत ही कलर्फुल यमी यमी पीजा अब इसके उपर मैंने डाल दी है थोड़ी सी स्वीट कॉन और अब मैं फिर से इसके उपर डालूँगी मौजरेला चीज मैं यहाँ पर चीज थोड़ा चादा डाल रही हूँ क्योंकि मेरे बेटे को चीज काफी पसंद है और मैं उसी के लिए ये पीजा बना के त्यार कर रही हूँ तो मौजरेला चीज मैंने अच्छी तरीके से इस पर डाल दिया है अब मैं इसके उपर डाल रही हूँ चिली फ्लेक्स आप अपने स्वादन उसार इस पर चिली फ्लेक्स डालिए और चिली फ्लेक्स डालने के बाद मैं इसके उपर डालूँगी औरिगेनो आज अच्छा मच औरिगेनो डाला है अब मैंने यहाँ पर गैस ओन कर दी है गैस का फ्लेम लो कर दिया है और अब इसे हम कवर करके 8-10 मिनट तक पकने देंगे जब तक की चीज अच्छी तरीकर से मेल्ट होगा तब तक अब यह 8-10 मिनट बाद आप देख सकते हैं कि चीज अच्छे से मेल्ट हो गया है बहुत ही अच्छा एकदम चीजी चीज से बिल्कुल भरा हुआ हमारा यह पीज़ा बनके त्यार हो गया है तो इसे अब हम निकाल लेते हैं और इसे अब हम कर लेते हैं कट अगर आपको यह सूजी पीज़ा पसंद आया तो वीडियो को लाइक कमेंड और शेयर करना ना भूले चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें इसे देख करीम हुमें पानी आ रहा है बहुती डिलीशस टेस्टी यह पीज़ा बनके त्यार हुआ है अब आप भी अपने घर पर इसे जरूर ट्राई कीजिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद फिर मिलते हैं अगली वीडियो में